Chandrayaan 3 मिशन सक्सेसफुल हुआ, ये आधे से ज्यादा देश को पता है, पर इससे एक्चुअली में क्या फायदा हुआ वो शायद आपको भी ना पता हो। इसे लॉन्च करने में हमने 600 Crore रुपए खर्च किए हैं, या फिर ऑल ओवर द वर्ल्ड जो गवर्नमेंट्स या even private agencies billions of dollar spend करती हैं Space Missions लॉन्च करने के लिए, उसका उन्हें एक्चुअली में रिटर्न क्या मिलता है, कैसे मोदी गवर्नमेंट ने इसरो को चेंज किया, ये सब डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में, तो एंड तक जरूर देखना। देखिए, ये सवाल तो बहुत ही सीधा साधा है, लेकिन इसका जवाब नहीं। जब भी हम स्पेस के बारे में सोचते हैं तो यूजुअली आपके दिमाग में क्या आता है? रेनबो से भी ज़्यादा रंगों वाली बिलियंस ऑफ गैलेक्सीज या आंखों में टिमटिमाते अनगिनत तारों का एक अनइमेजिनेबल बड़ा क्लस्टर, और ये उम्मीद कि एक दिन हम इसके सीक्रेट्स को अनकवर कर पाएंगे और अपनी स्पीशीज़ के अगले ब्रेक थ्रू का हिस्सा बन पाएंगे। लेकिन इसके लिए लगती है हज़ारों घंटों की रिसर्च और एक्सपेरिमेंट्स जो किए जाते हैं हमारे प्लैनेट के सबसे ब्रिलियंट माइंड्स के द्वारा, हमारे साइंटिस्ट्स। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि उनकी रिसर्च के कितने सारे प्रोडक्ट्स ने हमारी आज की मॉडर्न दुनिया को शेप किया है। स्पेस रिसर्च से दो टाइप के फायदे होते हैं या हो सकते हैं। पहले हैं डायरेक्ट बेनिफिट्स एंड फिर आते हैं इनडायरेक्ट बेनिफिट्स। इनडायरेक्ट बेनिफिट्स का सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वाटर प्यूरिफायर। जो आप घर में वाटर प्यूरिफायर्स यूज करते हैं वो रिजल्ट हैं उस चैलेंज का जो नासा के सामने था। एस्ट्रोनॉट्स के लिए एक स्मॉल, पोर्टेबल और इनएक्सपेंसिव वाटर को प्यूरिफाई करने का तरीका ढूंढना, और उन्होंने जो टेक्नोलॉजी यूज़ की उसी का रिजल्ट है आज सब हम इतनी आसानी से प्यूरिफाइड वाटर अपने घर में फिल्टर करके पी सकते हैं। लेकिन हम सब मान सकते हैं कि अगर Space Exploration पर इतना भी जोर नहीं दिया जाता जितना कि दिया गया, तब भी हम वाटर फिल्टर्स तो बना ही सकते थे। लेकिन एक चीज़ जिसकी हमने कभी कल्पना भी नहीं की थी वो है इंटरनेट। अपने डिवाइसेस या दूसरे डिवाइसेस से भी रिमोटली कनेक्ट करने की एबिलिटी जो आज हमारे पास है, ये भी यूएसए और यूएसएसआर की स्पेस रेस का एक रिजल्ट था। और नहीं, नासा या इसरो के किसी भी साइंटिस्ट ने इंटरनेट को डिस्कवर तो नहीं किया, लेकिन जैसे इंटरनेट को हम आज जानते हैं उसे इस तरह से मोल्ड करने में स्पेस रिसर्च की काफ़ी बड़ी भूमिका रही है। स्पेस रिसर्च का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है Instagram का सक्सेस। बिल्कुल सही समझ रहे हो, कैमरास पहले कुछ ऐसे होते थे, इन्हें छोटा और बेटर किया है स्पेस रिसर्च ने। बड़े कैमरास को स्पेस में लेकर जाना और वहां से दूर दराज की गैलेक्सी तक की फोटोज ले पाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल था, जिस वजह से साइंटिस्ट को ज़रूरत महसूस हुई इनको रैडिकली अपग्रेड करने की। अगर आप और जानना चाहते हैं कि अब तक Space Missions ने कैसे हमारी दुनिया को चेंज किया है, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है, आप जाकर उसे चेकआउट करो और आराम से पढ़ना, पर पहले वीडियो पूरा देखो। अब मैंने आपको इतनी सारी डिस्कवरीज तो बता दी, लेकिन अब क्वेश्चन बोलेंगे कि इन सारी अचीवमेंट्स में मेरे भाई इसरो कहाँ पर है, और उनकी बात भी जायज़ है। इसरो को फाउंड किया गया था 15 अगस्त 1969 को, जबकि नासा इससे 11 साल पहले ही फंक्शनल हो गया था। और हमारी स्पेस एजेंसी की पास में कम अचीवमेंट्स के लिए हम उस टाइम की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, बहुत कम बजट एलोकेशन और पब्लिक में Space Exploration को लेकर बहुत कम अवेयरनेस और मोटिवेशन को भी जिम्मेदार ठहरा सकते हैं।
और उस टाइम के हिसाब से ये थोड़ा लॉजिकल भी था। कोई भी देश अपने सिटीजन्स की बेसिक नीड्स को इग्नोर करके सिर्फ स्पेस पर फोकस नहीं कर सकता था। लेकिन आज माहौल काफ़ी ज़्यादा अलग है। आज हमारा देश इतना पावरफुल है कि वो दुनिया के बड़े बड़े देशों के साथ कंपीट कर सकता है स्पेस में। और इसी को प्रूव किया है Chandrayaan 3 ने, इंडिया को चांद के South Pole पर लैंड करने वाली पहली कंट्री बनाकर। और इसके कुछ ही दिनों बाद हमने आदित्य एल वन को भी लॉन्च किया, मून के बाद अब सन की तरफ प्रोग्रेस करने के लिए। और अगर आप सोच रहे हैं कि इससे इंडिया को डायरेक्टली कैसे बेनिफिट होगा, तो आप ये आर्टिकल पढ़ सकते हैं जिसमें बताया गया है कि कैसे इससे हमें telecommunications, weather, weather forecasting, GPS को सुधारने और वाटर बॉडीज और मिनरल्स को डिस्कवर करने में मदद मिलेगी। देखिए, इस बात में कोई शक नहीं है कि इनडायरेक्टली भी Space Exploration के लिए की जा रही रिसर्च लोगों की नॉर्मल लाइफ में भी काफ़ी बड़ा इंपैक्ट डालती है। ये बिल्कुल पॉसिबल है कि मार्स रोवर के लिए की जा रही किसी रोबोटिक आर्म की रिसर्च कल फैक्ट्रीज में वर्कर्स को हेल्प कर सकती है या मेडिकल लाइन में आर्टिफिशियल लिम्स क्रिएट करने में हेल्प कर सकती है। स्पेसक्राफ्ट को सोलर रेडिएशन या हीट से बचाने के लिए जो टेक्नोलॉजी यूज़ होती है उसे फायर फाइटर्स के लिए फ्लेम प्रूफ कोटिंग बनाने के लिए यूज़ किया जा सकता है या सोल्जर्स के लिए थर्मल वेयर बनाने के लिए यूज़ किया जा सकता है। इसी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को स्मूथ बनाने के लिए एन एस I L को 2019 में स्थापित किया गया और लास्ट ईयर तक उसने इसरो के द्वारा डेवलप की गई 78 टेक्नोलॉजीज को कमर्शियलाइजेशन के लिए ट्रांसफर किया, जिसमें से कुछ है low cost artificial heart pump, artificial foot, micro processor control smart knees और फायर एक्सटिंग्विशिंग पाउडर। और कुछ ही सालों में आपको ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं कुछ डायरेक्ट बेनिफिट्स की। हाल ही में चाइना को कुछ ऐसा मिला जिससे हम कह सकते हैं कि Space Exploration ना सिर्फ कुछ देशों को बल्कि पूरी ह्यूमन काइंड को रिवॉल्यूशनाइज कर सकता है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल था चाइना, जिसके बारे में मैंने बताया। चाइना के एक रोवर को मून डस्ट के एक सैंपल में हीलियम 3 मिला। जिस सैंपल में ये मिला उस क्रिस्टल मिनरल को नाम दिया चैंगिसाइट वाई। और इस 1731 ग्राम के लूनर सैंपल में से एक छोटा सा क्रिस्टल है जिसका रेडियस है बस 10 माइक्रॉन्स। तो ये इतना सा क्रिस्टल आखिर क्या बदलाव ला सकता है हमारे प्लैनेट पर? वेल, ये काफी रिवॉल्यूशनरी इसलिए है क्योंकि हीलियम 3 अर्थ पे बहुत ही ज्यादा रेयर है, लेकिन मून पर इसकी भरमार है। थैंक्स टू सोलर विंड, जिसे हमारा मून झेलता आ रहा है लाखों सालों से, और इसे यूज किया जा सकता है न्यूक्लियर फ्यूजन में। ध्यान से सुनना, न्यूक्लियर फिजन नहीं, nuclear fusion. Right now nuclear power station में न्यूक्लियर फिजन का सहारा लिया जाता है क्योंकि न्यूक्लियर फ्यूजन काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन इसके बेनिफिट्स भी उतने ही ज़्यादा हैं। न्यूक्लियर फ्यूजन को डब किया जाता है as an unlimited source of energy, और हीलियम 3 का एक ये सैंपल पूरे अमेरिका को पावर कर सकता है एक साल के लिए। अब आप खुद सोचिए कि अगर इंडिया को कुछ ऐसा ही अपने मार्स मिशन या मून मिशन पर मिल जाए तो इंडिया टेक्नोलॉजिकली बाकी देशों से कितना आगे निकल सकता है। इसमें अब डाउट की बात नहीं है कि अभी हम इतने ज़्यादा एडवांस नहीं हुए हैं, लेकिन एडवांस होने के लिए भी स्टेप बाय स्टेप हम आगे बढ़ रहे हैं। यू नेवर नो कि आज से 10, 20, 30 साल बाद इंडिया मार्स पर जाकर बस जाए। अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं फ्यूचर ऑफ Space Exploration के बारे में तो इसके ऊपर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना सकता हूँ। अगर आप देखना चाहते हो वीडियो तो कमेंट्स में मुझे जरूर बताना। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा Space Exploration कितना ज़्यादा जरूरी है। ये वीडियो अपने उस दोस्त के साथ जरूर शेयर करना जिसे चंद्रयान जैसे मिशन फिजूल खर्ची लगते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी और वीडियोस देखने के लिए, और मैं आपसे मिलूंगा किसी अगले वीडियो में। तब तक आप ये वीडियो जरूर देखना।